अस्सलाम वालेकुम Students, क्या हाल है आपके? मेरा नाम है अबरार चौहान। आज हम first year chemistry chapter number 10 के अंदर electrolytic conduction को पढ़ने जा रहे हैं। ये मेटालिक कंडक्शन से किस तरह डिफरेंट होती है, आयोनाइजेशन का प्रोसेस क्या है, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स का छोटा सा इंट्रोडक्शन है इसके अंदर। तो चलते हैं हम लेक्चर की तरफ। स्टूडेंट, इस लेक्चर के अंदर हम electrolytic conduction को डिस्कस करने जा रहे हैं। Electrolytic conduction को समझने के लिए सबसे पहले हम इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं? इलेक्ट्रोलाइट्स असल में ऐसी सब्सटेंसेस होती हैं, ये ऐसी सब्सटेंसेस होती हैं जिनके अंदर आयंस होते हैं। सब्सटेंसेस हैविंग आयंस, ये ऐसी सब्सटेंसेस होती हैं जिनमें आयंस होते हैं, और अगर इनमें से इलेक्ट्रिक करंट पास किया जाए, if electric current is pass through them, तो होगा क्या? होगा यूं, अगर उनमें से इलेक्ट्रिक करंट पास किया जाए, they will conduct, वो conduction show, they will show conduction. तो मैं यहाँ बेहतर है अगर मैं लिख लूं they will show conduction. अब मैं आपको इसको समझाने की कोशिश करता हूं। देखें, हमारे पास एक ये डायग्राम है। इस डायग्राम के अंदर ये जो येलो कलर की दो लाइंस नजर आ रही हैं, that is actually DC source. DC source कहते हैं डायरेक्ट करंट का सोर्स, जिसमें से डायरेक्ट करंट प्रोड्यूस हो। मसलन कोई आपके पास से सेल है जो आप यूजुअली टॉयज में यूज करते हैं, वो डीसी सोर्स होते हैं। डीसी सोर्स में जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो पॉजिटिव रहता है, जो नेगेटिव टर्मिनल है वो नेगेटिव रहता है, यानी कि polarity of electric current change नहीं होती। ये जो रेड कलर का आपको बॉक्स नजर आ रहा है, that is actually volt meter. Volt meter, volt meter क्या शो करता है? वोल्ट मीटर शोज कि वोल्टेज जो है वो प्रोड्यूस हो रही है, और अगर तो प्रोड्यूस हो रही है तो वो कितनी प्रोड्यूस हो रही है, यानी कि इस पे अगर जीरो रीडिंग आ रही है, it means current is not passing through this substance. ये जो दो मैंने इसमें मेटल के पीसेस लगाए हुए हैं, ये दो, ये असल में इलेक्ट्रोड्स हैं।
हम बाद में इन चीजों को डिटेल में डिस्कस करेंगे, फॉर अ टाइम बीइंग आपके सामने ये डायग्राम मैंने एक्सप्लेन की। अगर आप इसमें से डीसी सोर्स के स्विच को ऑन कर देते हैं, जैसे आपका स्विच पहले बंद था, ठीक है, ये क्रॉस का साइन शो कर रहा है, ये बंद था, आपने ऑन कर दिया, अब आपका करंट गुजरना शुरू हो जाएगा। अगर ये जो ब्लू कलर का एरिया है ये इलेक्ट्रोलाइट हो, से आपने इसमें ऐड किया था NaCl का सॉल्यूशन। अब NaCl का जो सॉल्यूशन होता है वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है, उसकी वजह NaCl के सॉल्यूशन में आयंस होते हैं। आप कहते हैं नहीं, मैंने इसकी जगह ना ऐड करना है शुगर का सॉल्यूशन, फिर मैं देखता हूं कि इसमें से करंट पास होता है कि नहीं होता। आपने इसमें से शुगर के सॉल्यूशन में से करंट पास किया तो वोल्ट मीटर ने जीरो रीडिंग शो की, यानी कि करंट ही नहीं पास हो रहा। उसकी वजह क्या है? शुगर का जब सॉल्यूशन बनाया गया तो उसमें आयंस मौजूद नहीं थे, लिहाजा उसने इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं की, लिहाजा शुगर का सॉल्यूशन इलेक्ट्रोलाइट नहीं कहलाएगा। फॉर एग्जांपल आपके सामने ये दो डायग्राम्स हैं, आप देख सकते हैं एक में बल्ब ऑन नहीं है, एक में बल्ब की लाइट जल रही है। जिसमें बल्ब की लाइट जल रही है वो HCl का सॉल्यूशन है, जिसमें बल्ब ऑफ है वो ग्लूकोज का सॉल्यूशन है। जो ग्लूकोज का सॉल्यूशन है वो इलेक्ट्रोलाइट नहीं होता, लिहाजा उसमें आप देख सकते हैं कि लाइट बंद है। क्यों? जब ग्लूकोज को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो वो आयंस नहीं प्रोड्यूस करता। उसके मुकाबले में अगर HCl के सॉल्यूशन को आप गौर से देखेंगे तो उसमें आयंस होते हैं, आप देखिए उसमें बने हुए हैं पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस। सो HCl का सॉल्यूशन इलेक्ट्रोलाइट है क्योंकि उसमें से करंट पास हो रहा है। आपका शुगर का या ग्लूकोज का सॉल्यूशन इलेक्ट्रोलाइट नहीं होगा या एथेनॉल का, क्योंकि उसमें चार्जेस या आयंस मौजूद नहीं हैं। अब हम वापस आते हैं टॉपिक की तरफ। इलेक्ट्रोलाइट यूजुअली दो टाइप्स के कंसीडर करते हैं, इलेक्ट्रोलाइट है या नहीं है। जो नहीं होते इलेक्ट्रोलाइट उनको तो हम कहते हैं non electrolytes. Non electrolytes, non electrolytes क्या होते हैं? नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स वो सब्सटेंसेस होती है जिनमें से करंट पास नहीं कर सकता, नो करंट कैन पास। अच्छा, इसको हम डिस्कस नहीं कर रहे, इलेक्ट्रोलाइट की बात करते हैं। इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट दो तरह के होते हैं, स्ट्रॉन्ग, वीक। स्ट्रॉन्ग वो होते हैं जिनमें आयंस की कंसंट्रेशन ज्यादा होती है, फॉर एग्जांपल NaCl का सोल्यूशन वाटर में।
वीक वो इलेक्ट्रोलाइट होते हैं जिनमें आयंस की कंसंट्रेशन कम होती है। फॉर एग्जांपल एसिटिक एसिड का सोल्यूशन, क्यों? ये कम से कम आयोनाइज होता है रूम टेम्परेचर पे। So electrolytes are nothing but are substances having ions and they can conduct electricity. अब इसमें एक चीज आपने गौर से समझनी है, वो ये कि इलेक्ट्रिक करंट का इलेक्ट्रोलाइट में से गुजर जाना, दोबारा मैं बता रहा हूं, इलेक्ट्रिक करंट का इलेक्ट्रोलाइट में से गुजर जाना electrolytic Conduction कहलाता है। तो मैं इसको जरा लिखता हूं, Electrolytic Conduction, और मैं थोड़ी स्पेस भी डेवलप कर लेता हूं ताकि मेरे लिए आसानी हो लिखने में। Electrolytic Conduction क्या है? इलेक्ट्रिक करंट का गुजर जाना, किसमें से? इलेक्ट्रोलाइट में से। It is passage of electric current through electrolytes. Electrolytic conduction क्या है? कि इलेक्ट्रोलाइट में से करंट का गुजर जाना। अब मैंने आपको बताया इलेक्ट्रोलाइट कौन से होते हैं जिनमें आयंस हो, हैविंग आयंस। स्टूडेंट, इलेक्ट्रोलाइट बनाने के दो मेथड हैं। Mean if you want to make an electrolyte तो आप क्या कर सकते हैं? मसलन आपसे कोई कहे कि भाई मुझे इलेक्ट्रोलाइट चाहिए, तो आपके पास दो मेथड हैं। इलेक्ट्रोलाइट्स दो तरीकों से आप बना सकते हैं। Ionic compound, soluble ionic compound से NaCl, उसका सोल्यूशन बना लें। सोलेबल आयनिक कंपाउंड को एक्वस सोल्यूशन बना लें, वाटर में उसको हल कर लें। दूसरा, आप क्या करें, आप क्या करें, आप हीट करें और साल्ट को मेल्ट कर लें। मोल्टन साल्ट कहलाता है फ्यूज्ड साल्ट। तो इस तरह भी इलेक्ट्रोलाइट बन सकता है। क्यों? जब कोई आयनिक स्पीशीज पानी में हल होती है तब भी वो आयोनाइज हो जाती है, और हमारे पास जो फ्यूज्ड साल्ट है वो भी आयोनाइज हो सकता है। तो खैर हम इसको बाद में डिस्कस करते हैं कि फ्यूज सॉल्ट और आयनिक कंपाउंड वाटर में हल होने के बाद किस तरह आयोनाइज होते हैं। मैं आपको एक डायग्राम समझाना चाहता हूँ। स्टूडेंट, ये आपके सामने एक डायग्राम है जिसको मैं थोड़ा सा एक्सपेंड करता हूँ। ये डायग्राम क्या शो कर रही है? ये डायग्राम के अंदर ये जो आपके पास ये पीस लगा हुआ है जिसका कलर जो है वो थोड़ा सा ब्राउन है, that is actually copper a metal. ये जो आपके पास रेड कलर का बॉक्स बना हुआ है that is actually volt meter. Metals जो होती है ना, अगर मैं उनमें से इलेक्ट्रिक करंट पास करूँ ना तो बड़ी आसानी से पास हो जाता है। उसकी वजह क्या है? मेटल्स के अंदर, in metals we have free या मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स। मेटल्स के अंदर हमारे पास क्या मौजूद होता है? फ्री या मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं। ये हमने याद रखनी है बात कि मेटल्स के अंदर हमारे पास फ्री या मोबाइल इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं, तो उसमें से करंट पास हो जाता है। तो फिर इलेक्ट्रोलाइट्स में से करंट क्यों पास होता है? मसलन मैं अगर कह दूं कि ये जो मैंने कॉपर मेटल लिखा है ये कॉपर मेटल नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी स्पीशीज है जो कि आयनिक कंपाउंड है और उसे मेल्ट किया हुआ है, यानी कि फ्यूज्ड NaCl, ऐसे नमक को मैंने मेल्ट किया हुआ है, तो इसमें से करंट क्यों पास होता है? अब वोल्ट मीटर फिर भी रीडिंग शो करेगा, उसकी वजह क्या है? In fused salts we have ions. तो इसका मतलब अगर इलेक्ट्रोलाइट की बात की जाए, इलेक्ट्रोलाइट, तो electrolytic conduction या इलेक्ट्रोलाइट में से करंट का पास करना इसलिए पॉसिबल होता है क्योंकि उसमें आयंस होते हैं। मेटल की बात की जाए तो मेटल में से कंडक्शन इसलिए पॉसिबल है क्योंकि मेटल्स में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो मेटेलिक कंडक्शन और electrolytic conduction जो है वो दो डिफरेंट टॉपिक्स हैं। हम मेटेलिक कंडक्शन को तो नहीं डिस्कस कर रहे, वो हम ऑलरेडी प्रीवियस चैप्टर्स में डिस्कस कर चुके हैं। हम यहाँ पर Electrolytic Conduction को डिस्कस करें जो आयंस की वजह से होती है। अब ऐसा क्या होता है, मीन्स ऐसी कौन सी साइंस होती है कि हमारा जो इलेक्ट्रोलाइट है वो सोल्यूशन बनाने पे या फ्यूज करने पे आयंस में चेंज हो जाता है। असल में जब किसी भी इलेक्ट्रोलाइट को मोल्टन स्टेट में ले जाया जाए या सॉल्यूशन स्टेट में ले जाया जाए तो उसकी दोनों सूरतों में आयोनाइजेशन हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे आयोनाइजेशन क्या है? आयोनाइजेशन एक ऐसा प्रोसेस है, ionization is the process in which ionic compounds when dissolved in water or fused, जब आयनिक कंपाउंड को पानी में डाला जाए या उनको क्या कराया जाए, गर्म कराया जाए, मेल्ट कराया जाए, they split into, split up into charged particles. For example NaCl है, इसको आप वाटर में डाल दें, वाटर में, वाटर इस NaCl solid को दो आयंस में कन्वर्ट कर देगा, सोडियम आयन एक्वस जिसके इर्द गिर्द वाटर के मॉलिक्यूल इकट्ठे हो गए, और क्लोराइड आयन एक्वस जिसके इर्द गिर्द वाटर के मॉलिक्यूल्स इकट्ठे हो गए। या NaCl को आप मेल्ट कर दें, सॉलिड है ना, तो आप इसे हीट करें, या लेड ब्रोमाइड को आप हीट करें, दोनों को मैं हीट करता हूं। सोडियम क्लोराइड अपने मेल्टिंग पॉइंट पे मेल्ट होगा, लेड क्लोराइड अपने मेल्टिंग पॉइंट पे मेल्ट होगा, बट समहाउ सोडियम क्लोराइड के आयंस अब जो बनेंगे वो लिक्विड स्टेट में होंगे, और क्लोराइड आयंस जो बनेंगे वो भी अब लिक्विड स्टेट में होंगे। लेड ब्रोमाइड के साथ भी यही होगा, लेड के जो आयंस बनेंगे वो लिक्विड स्टेट में होंगे, और जो ब्रोमाइड के आयंस बनेंगे, आ, वो भी लिक्विड स्टेट में होंगे। सो टेक्निकली इलेक्ट्रोलाइट को मेल्ट या सॉल्यूशन स्टेट में ले जाने से हमारे इलेक्ट्रोलाइट की आयोनाइजेशन हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा इलेक्ट्रोलाइट कंडक्टर बन जाता है। स्टूडेंट याद रखिएगा, इलेक्ट्रोलाइट आयनिक कंपाउंड्स के मेल्ट करने या उसके सोल्यूशन बनाने से बनता है। अगर कोई आयनिक कंपाउंड वाटर में सॉल्युबल नहीं है, जैसे barium sulphate, magnesium oxide, aluminium oxide, in that cases आप उससे कंडक्शन का कोई एक्सपेक्टेशन ना रखिएगा, वो कंडक्टर नहीं होगा। Now students, ये जो electrolytic conduction होती है ये तो सेल्स के अंदर होती है, और ये जो मैंने ऊपर आपको डायग्राम में समझाया था ये भी सेल्स से जिनको मैंने एक्सप्लेन किया था, ये एक सेल था जो मैंने एक्सप्लेन किया था। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, मैं इसको डिटेल में दोबारा समझाने जा रहा हूँ। एक्चुअली मैंने पहले समझाया नहीं था, मैंने जस्ट शो किया था कि ये सेल है। तो अब हम पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक, वो है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, और नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ सेल को वन बाय वन। तो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल, सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन लिखते हैं। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल होता क्या है? It is a system, it is a system consisting of, uh, consisting, consisting of electrodes dipped in electrolyte that undergoes a chemical reaction, reaction by using or by using or for generating electricity. अब ये जो मैंने डेफिनेशन लिखी है ना, इसको मैंने लिखा क्यों है? इसलिए कि मैं जब इस डेफिनेशन को एक बार लिखूंगा ना तो इसमें बहुत सारे पॉइंट्स जो है ना वो आपको क्लियर हो जाएंगे। देखिए मैंने क्या कहा, सबसे पहली बात मैंने कहा ये एक सिस्टम है। अगर ये सिस्टम है ना तो इसके कुछ पार्ट्स होंगे। उन पार्ट्स में जो बहुत ज़्यादा मोस्ट प्राइम इंपॉर्टेंस वाले पार्ट्स हैं वो हैं इलेक्ट्रोड्स। इलेक्ट्रोड्स क्या होती हैं? मेटल स्ट्रिप्स होती हैं, मेटल के पीसेस होते हैं, मेटल स्ट्रिप्स होती हैं, मेटल के पीसेस होते हैं, जिनको क्या किया गया होता है, जिनको डिप किया गया होता है। किसके अंदर? इलेक्ट्रोलाइट के अंदर। इलेक्ट्रोलाइट क्या होता है? जिसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास कर सकती है। वो मोल्टन आयनिक कंपाउंड भी हो सकता है और सोल्यूशन भी हो सकता है। और उसका रिजल्ट क्या निकलता है? उसका रिजल्ट ये निकलता है कि केमिकल रिएक्शन स्टार्ट हो जाता है। वो केमिकल रिएक्शन दो तरीकों से स्टार्ट हो सकता है। एक तो ये है कि वो केमिकल रिएक्शन स्पॉन्टेनियस हो तो वो खुद ही स्टार्ट हो जाएगा, you not need to go for anything. वो स्टार्ट होगा, हो सकता है वो इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करे और इलेक्ट्रिक करंट जो प्रोड्यूस करेगा वो हम यूज कर लेंगे। दूसरा ये है कि वो केमिकल रिएक्शन खुद नहीं स्टार्ट हो सकता, वो कहेगा नॉन, हम उसे कहेंगे नॉन स्पॉन्टेनियस केमिकल रिएक्शन, उसके लिए इलेक्ट्रिसिटी यूज करनी पड़ेगी। सो, हम इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में ये पार्ट्स यूज करते हुए कोई भी केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी या इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में चेंज करते हैं। इसकी डायग्राम पेस्ट करते हैं। इसको थोड़ा सा हम एनलार्ज कर लेते हैं। Okay, this is fine. Student गौर से देखें, मेरे पास इलेक्ट्रोकेमिकल सेल दो तरह के होते हैं। इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स दो तरह के होते हैं, गौर से सुननी है बात मेरी। पहला, पहला इलेक्ट्रोकेमिकल सेल है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। इसमें होता क्या है, इसके अंदर आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी यूज करते हुए केमिकल एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं या करंट यूज करते हुए रिएक्शन करवाते हैं।
और दूसरा है हमारे पास गैल्वानिक सेल, वो इसके ऑपोजिट होता है, उसमें करंट प्रोड्यूस किया जाता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी को यूज करते हुए। ये मैंने इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का एक टाइप बनाई है जिसे इलेक्ट्रोलाइटिक सेल कहते हैं। इसके अंदर ये जो दो मेटल के पीसीज हैं ये इलेक्ट्रोड्स हैं। फॉर एग्जांपल ये वाला पीस और ये वाला पीस, ये दोनों इलेक्ट्रोड हैं। एक इलेक्ट्रोड पे पॉजिटिव चार्ज होता है, दूसरे पे नेगेटिव होता है। पॉजिटिव चार्ज वाले इलेक्ट्रोड को एनोड कहा जाता है, नेगेटिव चार्ज वाले इलेक्ट्रोड को कैथोड कहा जाता है। ये जो इसमें सोर्स लगाया हुआ है, बैटरी लगाई हुई है, that is actually DC source. और ये ब्लैक कलर की वायरिंग है किसी मेटल की। ये ब्लू कलर का इसमें इलेक्ट्रोलाइट है। Electrolyte is consisting of ions, इसमें नेगेटिव आयन और पॉजिटिव आयन दोनों होते हैं। जब पॉजिटिव आयन होते हैं वो करंट ऑन करने पे कैथोड की तरफ भागना शुरू कर देते हैं, ऑपोजिट टर्मिनल की तरफ, और जो नेगेटिव आयन होते हैं वो करंट ऑन करने पे इलेक्ट्रोलाइट के आयंस एनोड की तरफ भागना शुरू कर देते हैं और वहां डिपॉजिट हो जाते हैं, वहां से इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं, ये नेगेटिव आयन और पॉजिटिव गेन कर लेते हैं। This is one of the electrochemical cell, और ये इलेक्ट्रोकेमिकल सेल की एक टाइप है इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। दूसरा सेल जो होता है ना वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस करता है, उसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। इसमें तो हम डीसी सोर्स या डीसी करंट प्रोवाइड करके एक रिएक्शन को प्रोसीड करवा रहे हैं, आयंस को मूव करवा रहे हैं, वरना आयंस वही रहते हैं, वो मूव ना करते ऑपोजिट टर्मिनल्स पे। वो ऑपोजिट टर्मिनल पे इसलिए मूव कर रहे हैं क्योंकि आप उनको इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, वरना ये इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट जो है रेड कलर के जो आप एरोस देख रहे हैं ये खत्म हो जाते हैं। इनका मौजूद होना तभी पॉसिबल है जब डीसी सोर्स या डीसी करंट आप सप्लाई कर रहे होंगे। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स हैं उसमें आप करंट के जरिए रिएक्शन भी करा सकते हैं और रिएक्शन के जरिए करंट भी प्रोड्यूस कर सकते हैं, दोनों पॉसिबिलिटीज हैं। यानी कि आप इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के अंदर क्या-क्या कर सकते हैं, आप इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के अंदर दो काम कर सकते हैं। पहला, आप केमिकल एनर्जी यानी कि रिएक्शन के जरिए इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं। दूसरा, आप इलेक्ट्रिकल एनर्जी के जरिए केमिकल एनर्जी प्रोड्यूस कर सकते हैं, यानी कि करंट पास करके क्या कर सकते हैं, रिएक्शन करवा सकते हैं। Now student, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट Electrolytic Conduction थी और इलेक्ट्रोकेमिकल सेल की डेफिनेशन और इसकी दो टाइप्स हैं। हम दूसरी टाइप यानी कि गैल्वानिक सेल को डिटेल में पढ़ेंगे, जिसका हमने यहाँ सिर्फ सादा सा जिक्र किया है। अभी जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम इलेक्ट्रोलाइटिक सेल को डिटेल से पढ़ने जा रहे हैं।
I hope student ये लेक्चर आपको समझ आया होगा। इसमें इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस भी हैं, वो भी याद कीजिएगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़।